Welcome welcome welcome. नमस्कार, मैं हूं Lekhram Lahare. हमारे चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अभी इस वीडियो में मैं आप लोगों को B.Com फाइनल ईयर से International Marketing में से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा। ये क्वेश्चन बहुत ही मोस्ट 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 आईएमपी है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो अभी आपके फाइनल एग्जाम में आएंगे, 2024 के फाइनल एग्जाम में आएंगे। तो आप लोग International Marketing से ये यहाँ पर जो भी क्वेश्चन बताया गया है, यहाँ पर जो भी क्वेश्चन लिखा गया है, उसी क्वेश्चन की तैयारी करना ताकि आप लोग का पेपर अच्छे से जाए। मैं आप लोगों को यूनिट वन से यूनिट फाइव तक का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा जो यहाँ पर लिखा हुआ है। क्वेश्चन के साथ साथ कुछ बेसिक्स बताऊंगा जो आपके लिए यूज़फुल होने वाला है। और यह video Durg university, Pandit Ravishankar university और आपका बिलासपुर यूनिवर्सिटी, बस्तर यूनिवर्सिटी, सरगुजा, सारे यूनिवर्सिटी के लिए इंपॉर्टेंट है। तो सारे स्टूडेंट इस क्वेश्चन की तैयारी अच्छे से कर लेंगे। चलो आते हैं टॉपिक पर। तो यहाँ पर है यूनिट वन। यूनिट वन से पहला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय विपणन क्या है, अंतर्राष्ट्रीय विपणन के क्षेत्र एवं महत्व को बताइए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप पहले इसी क्वेश्चन की तैयारी करेंगे। दूसरा क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय विपणन पर्यावरण या वातावरण से क्या आशा है, आंतरिक एवं बाह्य वातावरण की व्याख्या कीजिए। ये सेकंड क्वेश्चन है, मोस्ट आईएमपी है। अंतर्राष्ट्रीय विपणन पर्यावरण को कभी-कभी अंतर्राष्ट्रीय विपणन वातावरण भी बोल दिया जाता है। आप इस क्वेश्चन को ध्यान से अध्ययन करेंगे। ओके, तो सेकंड क्वेश्चन है, ये इंपॉर्टेंट है, आप इस क्वेश्चन की तैयारी कर लेंगे। अगर ये दोनों क्वेश्चन की तैयारी कर लेते हैं तो और अगर पढ़ना चाहेंगे तो इसको पढ़ लेना। तीसरे नंबर पर है, घरेलू घरेलू विपणन क्या है, घरेलू विपणन तथा अंतर्राष्ट्रीय विपणन में अंतर बताइए। यहाँ पर यूनिट वन से तीन क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है अभी 2024 के एग्जाम के लिए, आप इस क्वेश्चन की तैयारी अच्छे से कर लेना। ठीक है जी। यूनिट टू में आते हैं तो यूनिट टू में पहला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मूल्य कैसे निर्धारित किया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय विपणन के मूल्य निर्धारण को प्रभावित करने वाले घटकों को बताइए। ये हो गया second question, sorry first question. आपको इस क्वेश्चन के तैयारी अच्छे से कर लेना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है यूनिट वन यूनिट टू से। ठीक है, अब यूनिट टू का सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, वस्तु अनुकूलन रणनीति को समझाइए, वे कौन कौन से तत्व हैं जिन्हें सही वस्तु अनुकूलन रणनीति के चुनाव करते समय ध्यान में रखा जाना चाहिए। यूनिट टू से सेकंड क्वेश्चन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप इस क्वेश्चन की तैयारी अच्छे से कर लेंगे। यूनिट टू से ये दोनों क्वेश्चन, पहला या दूसरा में से कोई भी एक क्वेश्चन लगेगा, ठीक है, तो आप दोनों में से एक क्वेश्चन की तैयारी अच्छे से कर सकते हैं। अब उसके बाद इसमें तीसरा क्वेश्चन देखते हैं, यूनिट टू से तीसरा क्वेश्चन, उत्पाद नियोजन की व्याख्या कीजिए, निर्यात विपणन में विक्रय संवर्धन के लिए उत्पाद नियोजन की महत्व की विवेचना कीजिए। यूनिट टू में अगर आप ज़्यादा अध्ययन करना चाहेंगे तो इसको भी पढ़ लेना, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इसके बाद आएंगे यूनिट टू से अगर टिप्पणी पूछेगा तो टिप्पणी पूछ सकता है, तो टिप्पणी अगर पूछेंगे तो किस पर किस पर टिप्पणी पूछा जाएगा, टिप्पणी में है ब्रांड से, ब्रांड पर टिप्पणी लिखने के लिए बोल सकता है, ट्रेडमार्क पर बोल सकता है और पैकेजिंग पर बोल सकता है। तो टिप्पणी में ये है, ये जितना भी क्वेश्चन यहाँ पर लिखा हो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप इसमें से पहला दूसरा क्वेश्चन की हर हाल में अध्ययन कर लेना, दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। ओके, उसके बाद आगे आते हैं यूनिट थ्री में। तो यूनिट थ्री से पहला क्वेश्चन है, वैयक्तिक विक्रय क्या है, गुण दोष बताइए। Most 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 important question है, लिख करके ले लो, यही क्वेश्चन आएगा यूनिट थ्री से, ठीक है जी। सेकेंड क्वेश्चन है यूनिट थ्री से देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय विक्रय संवर्धन क्या है। अंतर्राष्ट्रीय विक्रय संवर्धन एक ढंग प्रत्यक्ष डाक एवं विक्रय साहित्य है, समझाइए। यह इंपॉर्टेंट है, आप इस क्वेश्चन के अध्ययन कर लेंगे, ठीक है। अब यूनिट थ्री से थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, विज्ञापन के क्या उद्देश्य है, विदेशी व्यापार में विज्ञापन किस प्रकार से लाभदायक है। विज्ञापन से क्वेश्चन आपको पूछ सकते हैं, आप विज्ञापन का अच्छे से अध्ययन कर लेना। विज्ञापन का अध्ययन करेंगे तो इसमें काम आएगा और इसके सेकंड पार्ट में काम आएंगे, ठीक है, तो उसको भी अच्छे से अध्ययन कर लेंगे विज्ञापन को। उसके बाद ये फोर्थ नंबर का क्वेश्चन है यूनिट थ्री का, उत्पाद प्रवर्तन से क्या आशा है समझाइए। यही क्वेश्चन पिछले साल 2023 में आया था, इस साल भी पूछा जा सकता है, तो आप इस क्वेश्चन की तैयारी कर लेना। जितना भी क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन अभी आपके एग्जाम में आएंगे, ध्यान से पढ़ना, अच्छे से पढ़ना, ठीक है। अब यूनिट फोर में आते हैं, तो यूनिट फोर में केवल दो ही क्वेश्चन है, दोनों में से जिसको भी पढ़ना चाहोगे पढ़ सकते हो, क्वेश्चन लगेगा। तो पहला है अंतर्राष्ट्रीय वितरण में वितरण माध्यमों का महत्व समझाइए। अंतर्राष्ट्रीय वितरण में वितरण माध्यम को कभी-कभी वितरण वाहिका भी बोल दिया जाएगा, ठीक है जी, तो इस बात को खास ध्यान रखेंगे। वितरण वाहिका या वितरण माध्यम का महत्व पढ़ना है, मतलब वितरण माध्यम वितरण वाहिका का जितना भी टॉपिक है, जितना भी उसमें उसका आंसर दे उसको पढ़ लेना, ठीक है। क्वेश्चन लगेगा, हर साल एक क्वेश्चन आता है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं यूनिट फोर से, विदेशी विक्रय प्रतिनिधि की चयन एवं नियुक्ति के बारे में विस्तार से प्रकाश डालिए। इंपॉर्टेंट है, ये दोनों में से कोई भी एक क्वेश्चन का अध्ययन कर सकते हैं, दोनों का अध्ययन करेंगे तो और अच्छी बात है, ठीक। अब यूनिट फाइव में आते हैं, तो यूनिट फाइव में पहला क्वेश्चन है, भारत की आयात निर्यात नीति की समीक्षा कीजिए। भारत में जो आयात निर्यात किया जाता है उसके नीति के बारे में आपको अध्ययन करना होगा, क्वेश्चन लगेगा मोस्ट आईएमपी, ठीक। उसके बाद सेकंड, भारत में विदेशी व्यापार की आधुनिक प्रवृत्तियों पर प्रकाश डालिए, ये भी देख लेना। अब यूनिट फाइव से लास्ट क्वेश्चन है, निर्यात व्यापार आरंभ करते समय बाजार के प्राथमिक चयन से आपका क्या अभिप्राय है। जितना भी क्वेश्चन मैं बताया हूँ हो गया ख़त्म। जितना भी क्वेश्चन मैं बताया हूँ यहाँ पर यूनिट वन से यूनिट फाइव तक का पहला और दूसरा क्वेश्चन, पहला और दूसरा क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है, ओके। तो आपको ये सारे क्वेश्चन पढ़ लेना है, ये क्वेश्चन छोड़ना मत। बाकी तीसरा चौथा में जो क्वेश्चन बताऊँ सपोर्ट के लिए है, सपोर्ट के लिए क्वेश्चन दिया हूँ मैं, आप इसको भी अध्ययन कर सकते हो, इसमें से क्वेश्चन लगना ही लगना है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा International Marketing का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगले वीडियो में मैं आप लोगों को इनकम टैक्स या मैनेजमेंट अकाउंट या जीएसटी में से किसी भी एक विषय का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेंगे, ठीक है। तो वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, और अगर आप हमारे चैनल पर नए होंगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और साथ ही साथ वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर भी किया करिए, जिससे कि उनको भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पता चले और वो भी अच्छे से अध्ययन कर सके। All the best.